उड़ीसा के बालासोर में हुई ट्रिपल ट्रेन दुर्घटना को लेकर Railway Minister अश्विनी वैष्णव का इस समय बड़ा बयान आया है और अपने इस बयान में उन्होंने कहा है कि इस पूरी दुर्घटना को लेकर जो उसका रूट कॉज है, उसका पता लगाया जा चुका है और जो लोग इस दुर्घटना के पीछे रिस्पॉन्सिबल हैं, उनकी भी पहचान जो है कर ली गई है। उन्होंने अपने वक्तव्य में कहा है कि कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी को इसकी पूरी जांच करने का काम दिया गया था और अपनी इस जांच के दौरान उन्होंने इसके कारण का भी पता लगा लिया और उन लोगों की भी पहचान कर ली जो इस हादसे के पीछे जो रिस्पॉन्सिबल हैं। उन्होंने बताया कि जो इसका मेन रूट कॉज जो बताया जा रहा है, जो इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम है, उसके बदलाव के कारण ये जो दुर्घटना है ये पेश आई है और इस दुर्घटना में अभी तक 288 लोगों की मौत हो चुकी है और 1000 से ज्यादा लोग इसमें घायल हुए हैं। आ, अपनी बात को कहते हुए उन्होंने कहा है कि इस समय हमारा पूरा फोकस जो है रेस्टोरेशन वर्क को लेकर है और उम्मीद जताई है कि बुधवार सुबह तक ये रेस्टोरेशन वर्क जो है पूरा कर लिया जाएगा ताकि उस उस ट्रैक से ट्रेनों का आना जाना शुरू हो जाए। इस बीच में कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी जो साइट थी जहां पर ये दुर्घटना हुई है बालासोर में, वहां पर विजिट किया था और पूरी जितनी भी सिचुएशन थी उसका उन्होंने जायजा लिया। अभी भी लगातार वहां पर जो रेस्टोरेशन वर्क है वो वार फुटिंग पर चल रहा है।